बाश्पार नीता अमित मालविय ने राहूल गांदी का एक वीडियो शेयर किया है। जी हैं आपको बता दे भारते जन्ता पार्टी की नेता अमित मालविय ने अपने ट्वीटर हैंडल पर एक वीडियो शेयर कर कॉंग्रिस के नेता राहूल गांदी पर तंज कसा है। अमिता ने सनीवार सुभा एक वीडियो जारी किया है। दरासल राहूल गांदी अपने दो दिवशे दौरे पर सुक्रवार को तिलागना पहुचे थे। मालवियन ने जो वीडियो शेयर किया है उसमे राहूल गांदी कुछ कॉंग्रिस नेताओं के साथ एक कमरे में दिख रहे है। वीडियो में राहूल गांदी को या पूछते हुवे सुना जा सकता है कि क्या बोलना है मुझे वास्तों में क्या कहना है। दावा किया जा रहा है कि राज में किसानों के एक कर्करम को समधित करने से पहले राहूल गांदी की कॉंग्रिस नेताओं के साथ एक बैठक थी। इसी दोरान उनके इस बयान को किसी ने सूट कर लिया। सत्य सकेंड की वीडियो क्लिप में राहूल गांदी को एक कुर्सी पर बैठे और अननेताओं से पूछते हुवे दिखा जा सकता है। आज का मुख्य विशे क्या है? क्या बिलकुल बोलना है? मुझे वास्तों में क्या कहना है? राहूल गांदी को तिलांगना में किसानों की मुद्दों पर एक जनसभा को सम्मुदित करना था। आमित मालविय ने ट्विटर पर वीडियो शेयर किया और कहा कल यानि सुक्रवार राहूल गांदी तिलांगना में अपनी रैली से पहले पूछते हैं कि थीम क्या है? क्या बोलना है? मालविय ने ये भी कहा कि ऐसा तब होता है जब आप निजी विदेश, यात्राव और नाइट क्लबिंग के बीच राजनीती करते हैं। दरसल अमित मालविय उस हाली है वारल वीडियो का जिक्र कर रहे थे जिसमें राहूल गांदी नेपाल के काटमांडू के एक लोग प्रिये नाइट्स क्लब में देखे गए थे। रहूल गांदी सोमवार को नेपाल की राजधानी में अपनी पत्रकार मित्र शुमनीमा उदाशी की शादी में सामिल होने के लिए मैरियट होटल में थे। पिरो रिपोर्ट आईपियन कर्पोर्ट आईपियन